Hello Bhai लोग, तो आज की तारीख हो गई है 16 और आज मैंने एक्चुअल में जल्दी व्लॉग शूट करना शुरू किया है। कंपेयर टू रोज़ का जो शाम को रात को शुरू होता था उससे ज़्यादा ये थोड़ा एक्चुअल में सही टाइम पे शूट हो रहा है, शुरू हो रहा है। और या मैंने आपको बोला था कि मैं कुछ नया बैकग्राउंड लाऊंगा। एक्चुअली ये लाइट अच्छी है इसलिए मैं यहाँ पे देख के बैठा हूँ, यहाँ पे मेरे कपड़े भी पीछे दिख रहे हैं, लाइट अच्छी आ रही है, फ्रेम भी ठीक है, ज़्यादा बुरा <laughs> नहीं है। बट मैंने आपको बोला था कि ये फ्रेम चेंज करके कोशिश करूँगा, बैकग्राउंड चेंज करके लाऊंगा आपके लिए। कोशिश भी की थी, जीन्स पहन के बैठा हूँ मैं, ठीक है। ये टी शर्ट तो नहीं था, इसकी जगह मैं सच्ची बताऊँ तो <clears throat> ये जो शर्ट दिख रही है चेक्स वाली, ये शर्ट पहन के मैं गया था रेलवे स्टेशन, मतलब यहाँ पे जहाँ पे लोकल पकड़नी होती है मुंबई में, तो लोकल पकड़ने के लिए गया था, कहीं जाना था। बट जब बात हुई फ्रेंड से तो कैंसिल हो गया वो चीज़। और आज जाना था कहीं बाहर, देखा मैं सोच रहे थे कुछ खा पी के आ जाएंगे कहीं बाहर, थोड़ा सा व्लॉग भी शूट कर लूँगा इसी बहाने, बट वो नहीं हो पाया। सो या अभी तक तो यही है, बस काम पे लगे है, लैपटॉप ऑन पड़ा है, मतलब अभी तो यूँ बंद पड़ा है, यूँ ऑन है। सो या अभी ना मैं एक वीडियो देख रहा था जो APJ Abdul Kalam जी पे था, किसी ने बनाया था। अभी ये न्यू करके, अगर आप लोग जानते होंगे, बहुत अच्छे बड़े बड़े यूट्यूबर हैं, उन्होंने बनाया था। वो मैं वीडियो देख रहा था अभी थोड़ी देर पहले ही देखा था मैंने उनका वीडियो, और बहुत अच्छी चीज़ मेरे को समझ में आई कि उन्होंने अपनी पूरी लाइफ में स्टूडेंट्स को और बच्चों को, यंग ऑडियंस को कितना इंस्पायर किया उन लोगों ने। उन्होंने मतलब बेसिकली उन्होंने कितना ये चीज़ बोली है कि अपने जो भी अपने लाइफ में वो चीज़ों पे फोकस करो, अपने गोल्स पे फोकस करो, देश के लिए कुछ करने की सोचो, हमेशा मतलब आगे बढ़ते रहने को और कामली एकदम शांत दिमाग से चीज़ें करने को, फेलियर्स को ज़्यादा ध्यान नहीं दे के अपने काम पे ध्यान देने को, कितनी सारी चीज़ें समझाई है। और अगर अब्दुल कलाम सर का अगर उनका ज़िंदगी देखो तो उनकी ज़िंदगी में उन्होंने बहुत फेलियर्स देखे हैं, बहुत डाउन वाली चीज़ें जगह, मतलब बहुत सारी ज़िंदगी में ऐसी जगह है जहाँ उनको डाउन फॉल देखना पड़ा अपनी लाइफ में कि यार उन्होंने कोशिशें बहुत करी बट फिर भी डाउन फॉल आया उनकी लाइफ में। स्टार्टिंग ही उनकी ऐसी जगह से हुई थी, गरीब परिवार से हुई थी। तो देखिए बड़ा इंस्पिरेशन फील होता है कि यार चलो मतलब तुम्हारे पास थोड़ा बहुत तो है, मैं अगर लैपटॉप अफोर्ड कर रहा हूँ, यहाँ पे रहना अफोर्ड कर रहा हूँ, ये चीज़ें अफोर्ड कर रहा हूँ, तो बहुत कुछ है हमारे पास। बट सिर्फ फ़र्क सिर्फ इतना है कि हमें उनको यूटिलाइज़ करना आना चाहिए, सही टाइम पे सही यूज़ करना आना चाहिए। और मेन बात है जो उन्होंने बहुत अच्छे से समझाई है अपने सारे स्टूडेंट्स को, यंगस्टर्स को, कि हार मत मानो यार, शांति से अगर फेलियर्स आ भी जाए कोई ना, थोड़ा दुख मना लो एक दो दिन, फिर उसके बाद शांत बैठ के आराम से अपने अगले स्टेप की, अगले चीज़ों की, अगले स्ट्रैटेजी की प्लानिंग करो। सो वो चीज़ बहुत ज़रूरी है और हम भी कोशिश करेंगे, आप भी कोशिश करो। Hello Bhai लोग, एक पॉडकास्ट देख रहा था, अगर आपको दिख सकेगा तो देख लीजिए। तापसी पन्नू है इसमें और <laughs> ranveer allahbadia का चैनल है। तो अगर किसी को पॉडकास्ट में इंटरेस्ट हो तो प्लीज़ देखा करो। ये तो चलो बॉलीवुड एक्टर आया अभी, पर इसमें बहुत से और भी अच्छे राइटर्स हैं और भी बहुत अच्छे साइंटिस्ट वगैरह टाइप के लोग जो मतलब बेसिकली नाम नहीं याद आ रहा उसका क्या था वो लोग, बट फिलोसफर्स टाइप के लोग, मंक लोग भी आए हैं यहाँ पे, बहुत से लोग आते हैं जो फेमस नहीं है मोस्टली, ऐसे लोग भी आते हैं। बहुत अच्छा पॉडकास्ट चैनल है, ज़रूर चेक करना। और दूसरा चीज़ एक सीखने को मिला, सीखने को ये था कि यार मतलब कहीं पे एक पॉडकास्ट देख रहा था, उसमें मेरे को ये पॉइंट फील हुआ, सुनाई दिया, और ये था कि यार मतलब ना दुनिया ज़िंदगी में अपना ऐसा काम करो जो तुम अकेले भी कर सकते हो। मतलब अगर किसी स्किल को या किसी काम को तुम अडॉप्ट करना चाहते हो पूरी ज़िंदगी के लिए, किसी को अगर फॉलो करना चाहते हो किसी काम को या किसी चीज़ को, जैसे मैं राइटिंग करता हूँ तो मैं वो ज़िंदगी भर कर सकता हूँ, अकेले भी कर सकता हूँ, ठीक है। सो किसी काम को अगर तुम करना चाहते हो, सो ऑब्वियसली मेरा पॉइंट ये था कि यार तुम जो चीज़ अकेले कर सकते हो ना वो तुम ज़िंदगी भर कर पाओगे। हमेशा ये सोचते हो ना यार हमारे मतलब मेरे को ये करना है क्योंकि ये इंसान इसमें है साथ में, मज़ा आता है, फील गुड होता है, भाई वो लंबा नहीं चल सकता क्योंकि इंसान हमेशा टेम्परेरी होता है। कोई भी इंसान तुम्हारे साथ ज़िंदगी भर हमेशा के लिए परमानेंट नहीं रहेगा। अगर वो लॉयल भी हो ना कितना भी, पर एट the end वो उसकी ज़िंदगी भी तो ख़त्म होने वाली है, वो कभी मरेगा वगैरह होगा, बट समझ रहे हो ना पॉइंट, वो चीज़ ज़्यादा मैटर करती है। तो अगर कोई चीज़ करना चाहते हो लाइफ में, कोई काम करना चाहते हो, तो ये ज़रूर सोचो कि तुम अकेले उस चीज़ को, उस काम को कितना अच्छे से कर सकते हो और कितने लंबे टाइम तक कर सकते हो। अगर हाँ तो ही वो चीज़ करो। इंटरेस्ट होना चाहिए तुम्हारे अंदर, बच्चों वाली एक एक्साइटमेंट होनी ज़रूरी है उस चीज़ की। लोग कहते हैं ना बच्चा बनना अच्छी बात नहीं है, भाई मेच्योरिटी लाओ सिर्फ थॉट्स में, काम में बच्चापंती ज़रूरी है कहीं कहीं, क्योंकि तुम्हारे अंदर एक्साइटमेंट जगनी बहुत ज़रूरी है काम के लिए। अगर बेमौत होके करोगे, बोर होके करोगे तो फिर मज़ा नहीं आता उसका, ठीक है। इससे पहले आपने जितना भी वीडियो देखा है बहुत लंबा चौड़ा बना होगा ऑब्वियसली, तो मैं सिर्फ एंड करने आया हूँ। बट एक छोटी सी बात है जो दिमाग में आई, मैं कुछ चेक कर रहा था ऑनलाइन, तो ऐसे बहुत सारे ऐप और वेबसाइट आ गई है जहाँ पे वो लोग वन डे डिलीवरी कर देते हैं, मतलब मेडिसिन की बेसिकली, सॉरी। तो मतलब अगर तुम अभी मंगाओ तो मतलब सुबह या शाम तक, दोपहर तक या शाम तक तुम्हारे पास पहुंच जाती है। बट ऐसा कहीं पे भी मुझे अभी तक तो देखने को मिला नहीं मिला। अगर कहीं आपको मालूम है जो डिलीवरी करता हो यार, एक दो कभी कभार ऐसा होता है कि अर्जेंटली चाहिए होती है तो 1-2 घंटे में उसकी डिलीवरी मांगता है, अपने को ज़रूरत रहती है, बट वो चीज़ कोई डिलीवर नहीं कर रहा, कोई प्रोवाइड नहीं कर रहा वो सर्विस। तो अगर कहीं पे ये चीज़ पॉसिबल हो, किसी के पास इस बारे में कोई आइडिया हो, कोई कर सकता हो इस चीज़ में, तो प्लीज़ ऐसा कुछ करो, ऐसी सर्विस अगर प्रोवाइड कर सकते हो, एटलीस्ट अगर चाहो तो अपनी सिटी में या अपने गांव में करो। I think ये चीज़ बहुत हेल्पफुल हो सकती है और इसमें पैसे भी मिल सकते हैं, आप अच्छा खासा कमा भी सकते हो। सो ऐसा एक थॉट आया था क्योंकि बहुत ज़रूरी रहता है, क्योंकि अगर अर्जेंटली जुकाम लग जाता है, कुछ हो जाता है और रात को नहीं मिलती दवाइयाँ, अगर रात को कोई प्रोवाइड कर सकता है 1 घंटे के अंदर, 2 घंटे के अंदर, तो बहुत वो बेनिफिशियल रहेगा शायद लोगों के लिए। So yeah this was the idea and I hope आप लोग सब ठीक हो, मज़े में चल रहे हैं। सो कोई ना, Dhyan Rakhna अभी, ठीक है। अगले व्लॉग में मिलते हैं, ये 5वां व्लॉग था, अगला छठा आएगा, उसमें मिलेंगे आराम से। खुश रहो, ध्यान रखो, अपना काम करते रहो और मज़े करो, ठीक है भाई, Dhyan Rakhna, ठीक है, बाय बाय।